Hello friends, welcome to my YouTube channel commerce school. और आज की वीडियो में हम करेंगे calculation of interest on capital कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम कैसे निकालते हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले no interest is allowed on the partners capital if the partnership deed silent. Means जो पार्टनर्स की कैपिटल होती है उस पर हम इंटरेस्ट नहीं देंगे अगर हमारा हमने स्पेशली एक तरह से एक्सप्रेस नहीं किया है या एग्रीड नहीं हुए, हमारे जो पार्टनर है उन्होंने कोई एग्रीमेंट नहीं किया है किसके रिगार्डिंग, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के रिगार्डिंग, तो उस केस में हम क्या होगा, हमारा इंटरेस्ट नहीं देंगे। और अगर हमारा जो डीड है, जो पार्टनरशिप डीड है, उसमें स्पेसिफिकली प्रोवाइडेड किया गया है कि भाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाएगा, तो उस केस में हम क्या करेंगे, interest on capital interest on capital हम देंगे और एक तरह से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को क्रेडिट करेंगे हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। और किस रेट से, at the agreed agreed rate, जिस रेट से उन्होंने डिसाइड किया है, एग्रीमेंट हुआ, उसी रेट से हम क्या देंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमें देंगे। ठीक है, बेसिकली इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारा जो होता है वो हम हमारी दो सिचुएशन होती है जिस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। इन टू सिचुएशन, वे सिचुएशन हमारी क्या क्या है, when partners contribute unequal amount of capital but share profit equally. First situation क्या है कि जब हमारे जो पार्टनर्स हैं उन्होंने जो कैपिटल का अमाउंट जो लगा रखा वो अनइक्वल है, लेकिन वे प्रॉफिट को जो इक्वली शेयर करते हैं, तो उस केस में हम क्या क्या एग्रीमेंट करते हैं, पार्टनर एग्रीमेंट करते हैं कि वे भी क्या देंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे। It means जैसे हमारे दो पार्टनर है ए बी, ठीक है, तो ए ने जैसे हमारा वन लाख कैपिटल लगाई है और जो बी है उसने हमारी फिफ्टी थाउजेंड, तो एक तरह से ये क्या हुआ, अनइक्वल अमाउंट ऑफ कैपिटल। ठीक है, तो इस केस और और उन्होंने डिसीजन लिया कि भाई वे जो प्रॉफिट होगा उसको कैसे शेयर करेंगे, इक्वल, मीन्स प्रॉफिट शेयरिंग जो रेशियो होगा वो क्या होगा, वन रेशियो वन। तो इस केस में एक ये सिचुएशन आती है हमारी फर्स्ट सिचुएशन, जिसमें कि जनरली हम क्या करते हैं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, सेकंड सिचुएशन हमारी क्या है कि जब capital amount is the same, means जो कैपिटल कंट्रीब्यूशन है पार्टनर का वो तो हमारा सेम सेम है, लेकिन जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो हमारा क्या अनइक्वल। तो एक ये सिचुएशन होती है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें अगर मैं एग्जांपल के साथ आपको बताऊं तो वो हमारा क्या होगा, जैसे कैपिटल अमाउंट is same, वही हमारे दो पार्टनर है ए बी, ए ने भी हमारी एक तरह से लगा लो वन लाख कैपिटल कंट्रीब्यूट किया है और बी ने भी हमारी बिजनेस के अंदर फर्म के अंदर वन लाख लगाई है, लेकिन जो उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है, ठीक है, प्रॉफिट शेयरिंग जो रेशियो है वो एक तरह से उन्होंने डिसाइड किया कि भाई टू is to one, तो एक तरह से क्या हुआ, कैपिटल अमाउंट तो हमारे क्या सेम है, लेकिन जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वो अनइक्वल है। तो ये दो सिचुएशन हमारी बताई गई है जिसके अंदर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जनरली हम प्रोवाइड करते हैं इन सिचुएशन में, ठीक है। तो अब हम करेंगे कि भी calculation of interest on capital वो हम कैसे निकालते हैं। तो एक तो हमारा बिल्कुल सिंपल ही होता है, जैसे कि हमारे जो पार्टनर है उनकी कैपिटल गिवन है और वो एक रेट हमारे गिवन है, ठीक है, उस रेट से हम निकाल देते हैं। कई बार हमारे जो पार्टनर होते हैं वे क्या करते हैं, कई बार वे कैपिटल लेके आते हैं, मीन्स एडिशन वे करते हैं, या फिर कई बार वे क्या करते हैं कैपिटल विड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो उस केस में हम फिर कैसे निकालेंगे, तो हम इसको एक एग्जांपल से समझते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के कैलकुलेशन को, ठीक है। तो वो कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं इधर लेती हूँ कि हमारा तीन पार्टनर है, ठीक है, ए बी और सी, ये हमारे तीन पार्टनर है। इन्होंने कैपिटल लगाई हमारी, जैसे ए है, ए ने हमारी लगाई थ्री लाख, ठीक, जो बी है, बी ने हमारी लगाई टू लाख कैपिटल कंट्रीब्यूट किया बिजनेस स्टार्ट किया इन्होंने, और जो सी है, सी का कैपिटल हमारा है वन लाख। और अब इन तीनों ने एग्रीमेंट किया है कि वे शेयर करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस को, तो वो इक्वल शेयर करेंगे, लेकिन और वे क्या करेंगे, जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो भी वे प्रोवाइड करेंगे। और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की क्या रेट इन्होंने डिसाइड की है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की इन्होंने रेट डिसाइड की है टेन परसेंट, ठीक है। अगर क्वेश्चन इतना है तो ये तो ईजी है, ये तो ईजिली हो जाएगा कि भाई ए का अगर मैं निकालूंगी तो हमारा ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना आएगा, वही थ्री लाख पे टेन परसेंट फुल ईयर का, वन ईयर का मतलब कि, तो ये हमारा कितना आ जाएगा <clears throat> thirty thousand. तो ये तो इजी है हमारा। जैसे बी का निकालूंगी वही टू लाख पे हमारा निकल के आ जाएगा, बी का भी इजीली निकल आएगा हमारा two lakh into ten by hundred करके वही twenty thousand. Interest on capital निकाल रही हूँ मैं, क्या है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की कैलकुलेशन, ठीक। तो और सी का भी ऐसे निकल के आ जाएगा हमारा टेन थाउजेंड, ठीक है। लेकिन अगर वे क्या करते हैं, अगर वे एडिशन करते हैं कैपिटल के अंदर, जो इन्होंने कैपिटल स्टार्टिंग में लगाई है, बिगिनिंग में जो कैपिटल लगाई है, इसमें वे एडिशन करते हैं या फिर विड्रोवल ऑफ कैपिटल करते हैं, तो उस केस में हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे लगेगा, तो इसको भी हम करते हैं। हम <clears throat> तो हम जो एडिशन, एडिशनल कैपिटल अगर कोई पार्टनर लेके आता है या फिर विड्रोवल अगर पार्टनर करता है तो उस केस में हमारा क्या होगा, तो इसको हम एक अनदर एग्जांपल से समझते हैं। फॉर एग्जांपल वही मैं लेती हूँ कि हमारा ए एंड बी हमारे दो पार्टनर हैं, ठीक है, और in a firm and the capital है जो उनकी, उनके कैपिटल बैलेंसेज है, ए का हमारा टू लाख और जो बी है उसका है हमारा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। ये उनका हमारा क्या है, कैपिटल है, कैपिटल बैलेंस है हमारा ए एंड बी का।
ऑन फर्स्ट अप्रैल, ये कब हमारा अप्रैल फर्स्ट 2016 को A and B two partners है और उनका कैपिटल बैलेंस गिवन है टू लाख और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। जो हमारा ए है, ए ने क्या किया, अभी उसने इंट्रोड्यूस की है additional capital of rupees one lakh, ठीक है। उसने एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस की है, ले, लेके आया उसने और कैपिटल लगाई है ए ने, कितनी, वन लाख की, ठीक है। और ये वो कब लेके आया है, वो लेके आया है फर्स्ट अगस्त 2016 को। फर्स्ट अगस्त 2016 को ए ने क्या किया है, वो उसने एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस की है वन लाख की। उसके बाद जो हमारा बी है, जो हमारा पार्टनर बी है, उसने भी क्या किया है, वो भी फर्दर कैपिटल लेके आया है और वो कितनी लेके आया है, वो हमारे लेके आया है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की और कैपिटल बी ने भी हमारी क्या इंट्रोड्यूस की है, ठीक है। जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो हमारा दिया जाएगा सिक्स परसेंट। इन्होंने डिसाइड किया कि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की जो रेट होगी वो हमारी कितनी होगी, सिक्स परसेंट पर एनम, ठीक है, ऑन the Capitals. तो अब हम कैसे निकालेंगे, अब मैं ए के लिए निकालती हूँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो ए के लिए हमारा कैसे निकलेगा, स्टार्टिंग में उसकी कैपिटल कितनी थी, टू लाख, टू लाख पे सिक्स परसेंट की रेट से फुल ईयर, फुल ईयर का मतलब ही ट्वेल्व, जैसे ट्वेल्व बाई ट्वेल्व करेंगे तो हमारे क्या जाएगा वन, तो इसलिए हम नहीं लिखते, ठीक है। प्लस फिर उसने फर्दर उस, वो कितनी कैपिटल लेके आया है, वन लाख, ठीक, और वन लाख पे वही सिक्स परसेंट की रेट से, और अब वो उसकी जो वन लाख है वो कितने टाइम तक, एक तरह से कितने टाइम तक हमारे बिजनेस में रही, फर्स्ट अगस्त को लेके आया है, फर्स्ट अगस्त, अगस्त से लेकर thirty first March two thousand seventeen तक, ठीक है, फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक। तो हमारा कितना टाइम है, इसको हम काउंट करेंगे, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। तो ये हमारा कितना हुआ, ये हमारे हुआ एट मंथ। तो इस पे हमारा कितने मंथ का लगेगा, एट मंथ का, ठीक है। तो इसको हम निकालेंगे फिर, तो ये हमारे कितना आ जाएगा, इसको हमने कट किया ट्वेल्व थाउजेंड प्लस इसको मैं निकालूंगी तो ये हमारा सिक्स टू जा और टू फोर जा, फोर थाउजेंड। तो ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारा कितना निकल के आया, सिक्सटीन थाउजेंड, ठीक है। ऐसे ही हम बी का निकाल लेंगे। बी का हमारा क्या था, बी की स्टार्टिंग में कैपिटल कितनी थी, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, उस पर किस रेट से, सिक्स परसेंट से, वही सेम प्लस अब ये सिक्स परसेंट से फुल वन ईयर के लिए हमारा। अब उसने बाद में कितनी इंट्रोड्यूस किया है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। उसने भी कब इंट्रोड्यूस की हमारी, उसने हमारी इंट्रोड्यूस की है फर्स्ट अक्टूबर को, ठीक है, फर्स्ट अक्टूबर 2016 को। तो अब उस फर्स्ट अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक, अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक, अब हमारा देख लो कितने महीने बनेंगे भाई, अक्टूबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो हमारे कितने हुए सिक्स। तो इस पे हमारा लग जाएगा सिक्स परसेंट की रे, रेट से सिक्स मंथ का। तो वही इसको निकालेंगे तो ये हमारा इधर आया नाइन थाउजेंड प्लस इसको यहाँ पे किया हमने कट, सिक्स टू जा और टू थ्री जा, तो ये आया हमारा फोर्टी फाइव। तो ये हमारा कितना निकल के आया थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड बी का इंटरेस्ट, ठीक है, ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बी का, और ए का हमारा कितना निकल के आया था सिक्सटीन थाउजेंड। ये हमारा कौन सा केस है जब उन्होंने एडिशनल कैपिटल में लेके आए, इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। और इधर हमारी ये भी हो सकता है कि उन्होंने क्या किया, कैपिटल को विड्रॉ किया, तो उस केस में हम क्या करते हैं, इसमें जैसे प्लस किया तो उसमें हम एक तरह से माइनस कर देते हैं। तो एक तरह से हम यहाँ से हमें ये पता चलता है कि जो हमारी when there are both addition and withdrawal of the capital by the partners during the financial year, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम कैसे निकालते हैं। सबसे पहली बात तो यहाँ याद रखने वाली ये है कि जो हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होता है वो हमेशा हमारा जो एक तरह से ओपनिंग कैपिटल होती है जो उस पर हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम निकालते हैं, ठीक है। और जो स्टार्टिंग वाली कैपिटल होगी, जैसे इसमें किया हमने, जैसे टू लाख थी एक की, तो उस पर हमारा क्या हो जाएगा, फुल ईयर का लगेगा। उसके बाद जो हमारा एडिशन होगा या विड्रोवल होगा वो हमारा जिस डेट को हुआ है वो डेट लेके और जो हमारा लास्ट पीरियड होगा, हमारा काउंटिंग ईयर का जो हमारा लास्ट मंथ होगा फाइनेंशियल ईयर का last day of the financial year होगा हमारा, उस डेट तक का हम टाइम पीरियड काउंट करेंगे और उसके अकॉर्डिंग हमें मंथ निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर ये हमारा, उसके बाद मैं आपको एक एग्जांपल उसका भी लेके बता देती हूँ जिसमें वो विड्रॉ करता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक ही लेके लेके चलूँगी कि हमारा एक एक पार्टनर है ए, और उसने क्या किया है, उसके जो कैपिटल है उसकी हमारी कैपिटल गिवन है टू लाख, ठीक है। तो उसने क्या किया है फर्स्ट जुलाई को, ठीक है, ये हमारा है अप्रैल से, फर्स्ट अप्रैल से हमारा काउंटिंग पीरियड स्टार्ट है और जो कि थर्टी फर्स्ट मार्च पे हमारा एंड है। तो उसने क्या किया, कैपिटल टू लाख टू लाख थी उसकी स्टार्टिंग में, और उसने एडिशनल, पहले उसने क्या किया, एडिशनल कैपिटल लेके आया वो हमारी कितनी फिफ्टी थाउजेंड, उसके बाद उसने क्या किया है, अ, हमारी एडिशन कैपिटल लेके आया वो, अ, फिफ्टी थाउजेंड, और फिर उसने बाद में क्या किया, उसने विड्रोवल भी किया हमारा कैपिटल का, वो हमारा उसने किया है, जैसे कि हम लेके चल रहे हैं, अ, थर्टी थाउजेंड का, ठीक है। एडिशन कितना किया है फिफ्टी का, और उसने विड्रोवल कितना किया है थर्टी थाउजेंड का। और ये कब किया है, एडिशन, एडिशन कैपिटल लगाई है उसने एक जुलाई को, और विड्रोवल उसने किया है फर्स्ट अक्टूबर को। तो एक तरह से अब ये बोलता है कि भाई जो हमारा ए है उस पे निक-, आप निकाल के दिखाइए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, और हम लेके चलते हैं कि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है उसकी रेट क्या है, एट परसेंट से अगर रेट है तो वो हमारी कैसे निकलेगी। अभी, अभी हम इसका देखते हैं, अभी इसको हम सोल्व करते हैं, ठीक है, इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पहले हम निकालेंगे टू लाख पे फुल ईयर के लिए, तो टू लाख पे फुल ईयर हम के लिए एट परसेंट की रेट से, ठीक है, तो ये हमारे कितना निकल के आया सिक्सटीन थाउजेंड। उसके बाद उसने क्या किया, एडिशन किया फिफ्टी थाउजेंड का, तो इसको हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड इंटू वही इंटरेस्ट की रेट हमारी क्या है एट परसेंट। अब काउंट करेंगे हम, टाइम पीरियड निकालेंगे। अब हम टाइम कितना, उसने फर्स्ट जुलाई से लेकर अब थर्टी फर्स्ट मार्च तक का टाइम निकाल, कितने हमारे कितने मंथ आ जाएंगे, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो हमारा कितना हुआ नाइन मंथ, ठीक है। तो यहाँ पे हम कट करके इसको सोल्व कर लेंगे, थ्री थ्री जा, थ्री फोर जा और फोर टू जा, ठीक है। तो ये हमारा निकल के आएगा थ्री थाउजेंड, ये कितना आएगा थ्री थाउजेंड, ठीक है। अब उसने क्या किया, अब उसने विड्रॉ कर लिया, विड्रॉ किया है तो उतना ही हम इंटरेस्ट क्या करेंगे, लेस कर देंगे। अब उसने कितना विड्रॉ किया, थर्टी थाउजेंड। अब थर्टी थाउजेंड उसने कब विड्रॉ किया, फर्स्ट अक्टूबर को, तो फर्स्ट अक्टूबर को एट परसेंट की रेट से वही, और हमारे कितना होगा अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक वही हमारे सिक्स मंथ हमारे होंगे। तो ये हम क्या करेंगे, एक तरह से हम माइनस कर देंगे, ठीक है। तो इधर एक तरह से हम टोटल निकाल देंगे, इन दोनों का हमने क्या किया प्लस, और फिर ये जितना भी आएगा इसमें से इसको माइनस करेंगे, तो एक तरह से जो ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा हमारा निकल के आएगा सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक है। हमारा एक मेथड और है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैलकुलेट करने का, वो मैं आपको अगर आपको होगे कमेंट में बताना, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में वो मेथड बताऊंगी। अगर आपको ये इजी लगे तो ठीक है, अगर ये टफ लगे तो मैं दूसरा मेथड आपको बताऊंगी, ठीक है। तो अब जो मेन बात हमें ध्यान रखनी है अब हमारा मेन यही है कि जो हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो हमारा क्या होता है, ओपनिंग जो हमारी कैपिटल होती है उस पर हमारा निकलता है, ठीक है। अगर क्वेश्चन में, कई बार क्वेश्चन में क्या होता है, हमारी ओपनिंग कैपिटल नहीं गिवन होती तो हम कैसे निकालते हैं, क्वेश्चन में हमारा क्या गिवन होता है, क्लोजिंग कैपिटल दी होती है हमारी, ठीक है, जो क्लोजिंग कैपिटल दी होती है, और वे बोलते हैं कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालिए, और अभी अभी बताया मैंने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारा निकलता है जो हमारी ओपनिंग बैलेंस होता है कैपिटल का उस पर। तो उस केस में हम क्या करते हैं, जो जो एडजस्टमेंट होगी वो सारी करके हम अपनी ओपनिंग कैपिटल निकाल लेते हैं। वो क्या क्या, जैसे अगर ड्राइंग वगैरह भी उन्होंने दे रखी है, या फिर जो शेयर ऑफ प्रॉफिट हमारा दे रखा है, या अगर हमारी एडिशनल कैपिटल दे रखी है, तो उस केस में कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्लोजिंग कैपिटल लेते हैं। जैसे क्लोजिंग कैपिटल हमारी वन लाख है, ठीक है, तो और उसमें फिर हम क्या करते हैं, जो ड्राइंग होती है उसको हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं ड्राइंग को, और जो हमारा शेयर ऑफ प्रॉफिट होगा उसको हम क्या करते हैं, लेस करते हैं शेयर ऑफ प्रॉफिट को, और जो हमारा हमने अगर कोई एडिशनल कैपिटल लगाई है तो उसको भी हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं, लेस करते हैं अगर हमने कोई भी एडिशनल कैपिटल लगाई है तो। फिर हमारा क्या निकल के आता है, हमारी ओपनिंग कैपिटल निकल के आती है, और जो हमारी ओपनिंग कैपिटल इधर आएगी, ठीक, तो उसको हम क्या करेंगे, उस पर हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम निकालेंगे, ठीक है।
मैं आपको कराऊंगी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, एक तरह से calculation of interest on drawing हम कैसे करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि ड्राइंग्स का मतलब क्या है। तो ड्राइंग्स का मतलब क्या है, ड्राइंग मीन्स कैश और goods withdrawn from the business by the proprietor for personal use. It means drawing का मतलब क्या है कि जब भी जो कोई प्रोप्राइटर से या कोई पार्टनर है वो क्या करता है, कैश को या फिर गुड्स को वो विड्रॉ करता है, निकालता है बिजनेस में, बिजनेस से किस लिए निकालता है, फॉर पर्सनल यूज। जब वो पर्सनल यूज के लिए कोई भी पैसा, कोई भी कैश या फिर गुड्स को बिजनेस से निकालता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं ड्राइंग्स, ठीक है। तो ड्राइंग का मतलब हमारा ये है, एक तरह से जो हमारा जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होता है उसको हम चार्ज करते हैं from partners capital account account से, और उसको हम कब चार्ज कब चार्ज करते हैं, only if it is mention in the partnership deed. अगर पार्टनरशिप डीड में बोला गया है कि भाई हमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज करना है तो ही हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज करेंगे, अदरवाइज नहीं। तो इसलिए मैंने इधर लिखा है if partnership deed, if partnership deed is silent, ठीक है। अगर पार्टनरशिप डीड क्या है, साइलेंट है, मीन्स पार्टनरशिप डीड में हमने मेंशन नहीं किया है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के लिए, तो हम no interest on drawing will be allowed, तो हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमें नहीं देंगे, ठीक है। तो <clears throat> ये था हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कि भी देंगे या नहीं देंगे, वही कि हम कब देंगे, अगर हमारा पार्टनरशिप डीड में मेंशन है तो देंगे, अदरवाइज हम नहीं देंगे। अब हमारे क्या है, methods for calculation of interest on drawings, कि हमारे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालने के हमारे क्या अलग अलग मेथड है, वे कैसे कैसे हम निकाल सकते हैं। तो वो हमारे डिपेंड करता है कि जो हमें ड्राइंग है वो भी फिक्स्ड अमाउंट से निकाल रहे हैं या फिर हमारा अमाउंट अलग अलग है, वो हम आगे फर्दर स्टडी करेंगे। देखो तो हमारा फर्स्ट अगर हम लेके चलते case, when a fixed amount is withdrawn by the partners after regular interval, ठीक है। फर्स्ट केस क्या है कि जो हमारा पार्टनर है वो क्या करता है, फिक्स्ड अमाउंट विड्रॉ करता है, ठीक है। फिक्स्ड अमाउंट से एक तरह से ड्रॉइंग कर रहा है, पैसा निकाल रहा है आफ्टर अ रेगुलर इंटरवल, और उसका जो निकालने का टाइम है वो भी क्या है, रेगुलर है, ठीक है। And the rate of interest is given, और हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, गिवन है इन द क्वेश्चन के अंदर with the word per annum. अगर जैसे भी जैसे हमारे रेट ऑफ इंटरेस्ट ऐसे गिवन है सिक्स परसेंट पर एनम, और हमारा क्या है जो पार्टनर है वो एक fixed amount, fixed amount means जैसे कि भाई वो पर मंथ कितना निकाल रहा है, जैसे मैं बोल दूं कि वो rupees six thousand per month निकाल रहा है, तो ये हमारा क्या होगा, fixed amount withdrawn by the partners after a regular interval. Regular interval का मतलब क्या है कि जैसे भी या तो वो जो हमारा हर मंथ के फर्स्ट फर्स्ट डेट को निकाल रहा है, जैसे भी एक जनवरी जनवरी को निकाल लिया उसने, फिर एक फरवरी को निकाल लिए हमारे, फिर हमारा एक मार्च को निकाल लिया, इस तरह से वो क्या हमारा भी रेगुलर इंटरवल पे वो हमारी जो ड्राइंग कर रहा है या विड्रॉ कर रहा अमाउंट और फिक्स्ड अमाउंट, जैसे कि भी वो फर्स्ट जैन को भी उसने सिक्स थाउजेंड निकाल लिए है, ठीक है, फर्स्ट फेब को भी उसने सिक्स थाउजेंड निकाल लिए है, फर्स्ट मार्च को भी, एंड सो ऑन, ऐसे ऐसे वो निकालता जा रहा है। और जो हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है वो क्वेश्चन में वो क्या है, सिक्स परसेंट, और किसके साथ है, विद वर्ड पर एनम, ये जो मैंने इधर लिखा है पी ए पर एनम के साथ। तो उस केस में हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैसे निकालते हैं, तो हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालने का फॉर्मूला है टोटल ड्राइंग्स भी, टोटल जो उसने ड्राइंग की है उसका amount into rate by hundred, जो भी हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, एंड और इनटू एवरेज पीरियड, और जो हमारा एवरेज पीरियड है। तो हमारा टोटल ड्राइंग कैसे होगी, जैसे टोटल ड्राइंग का मतलब हुआ कि भाई जैसे वो पर मंथ हमारा कितना निकाल रहा है, वन थाउजेंड निकाल रहा है, ठीक है, या सिक्स थाउजेंड ही ले लेते चलो, पर मंथ वो हमारा कितना निकाल रहा है, सिक्स थाउजेंड, तो फिर ट्वेल्व मंथ का उसका कितना होगा, तो सिक्स थाउजेंड इंटू ट्वेल्व करके जो हमारा आएगा, ठीक है, सेवेंटी टू थाउजेंड। तो ये हमारी उसकी क्या हुई टोटल ड्राइंग। तो जब हमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालेंगे तो फॉर्मूले के अंदर पुट करेंगे हमें टोटल ड्राइंग, टोटल ड्राइंग हमारी कितनी हुई सेवेंटी टू थाउजेंड आ जाएगी एक तरह से इधर, और इंटू रेट बाय हंड्रेड। अभी रेट कितनी है, जैसे हम मान लेते हुए हमारी सिक्स परसेंट पर एनम, तो हमारे क्या आ जाएगा सिक्स बाय हंड्रेड और इंटू एवरेज पीरियड। अब ये एवरेज पीरियड क्या, इसको कैसे निकालते हैं, एवरेज पीरियड निकालने का हमारा फॉर्मूला होता है क्या, time left after first drawing, जो हमने फर्स्ट ड्राइंग की है उसके बाद उसको करने के बाद जो हमारा टाइम बचा है plus time left after last drawing, ठीक है, plus time left after last drawing, और जो हमने लास्ट ड्राइंग की है उसको निकालने के बाद जो टाइम बचा उन दोनों को हमने ऐड किया और उसको डिवाइडेड किया हमने टू से, तो वो हमारा निकल के आता है एवरेज पीरियड, ठीक है। वो हम अभी मैं आपको आगे बताऊंगी विद एग्जांपल आपको क्लियर करूंगी। तो इसके अंदर भी एक तरह से जब एक हमारा जो जब हमारा जो एक पार्टनर होता है वो एक फिक्स्ड अमाउंट से विड्रॉ करता है और एक आफ्टर रेगुलर इंटरवल विड्रॉ करता है, तो उसमें भी एक तरह से हमारे अगले अलग अलग केसेस आ जाते हैं कि भी वो जैसे कि उसका रेगुलर इंटरवल क्या हो सकता है कि भी वो हर महीने की फर्स्ट तारीख को निकाल रहा है, या फिर वो महीने की लास्ट डेट को निकाल रहा है, या फिर वो इन the middle निकाल रहा है, ठीक है। तो वो हम सभी केसेस इसके अंदर करेंगे। तो फर्स्ट केस में लेके चलती हूँ कि जब हमारे क्या करता है, when the drawings are made at the beginning of the month, ठीक है, जब ड्राइंग वो कैसे ड्राइंग कर रहा है at the beginning of the month, मतलब कि जो हमारा महीना है उसकी फर्स्ट डेट को वो क्या लेके चल रहा है हमारा drawing, means when the drawings are made on the first day of the month, मतलब कि मंथ के फर्स्ट डे को ड्राइंग निकाल रहा है, तो हम कैसे निकालते हैं, तो हम तो हम कैसे निकालेंगे, इसके लिए हम एवरेज पीरियड कैसे, इसमें मैं आपको बताऊंगी कि भी हम एवरेज पीरियड हमारा कैसे निकल के आएगा, देखते हैं। तो एवरेज पीरियड वही time left after first drawing. अभी इसके अंदर क्या है, बिगिनिंग में, means beginning means first day of month, कि वो महीने की फर्स्ट तारीख को, ठीक है, वो हमारा क्या कर रहा है, निकाल रहा है। तो हमारा इसमें क्या बनेगा, अब जैसे कि उसने अब इसमें लेके चलते कि भी उसने हमारी कब निकाल ली है, उसने निकाल लिया है ऐसे लेके चल रही मैं जनवरी फर्स्ट को, ठीक है, फिर सेकंड उसने निकाल ली है फरवरी फर्स्ट को, ठीक है, फिर उसने हमारी क्या निकाल ली है मार्च फर्स्ट को, तो इस तरह से उसने हमारी निकाल ली है। तो अगर अब हम लेके ऐसे एंड सो ऑन, ऐसे ये हमारा चलता गया। तो अब इसमें हम एवरेज पीरियड कैसे निकालेंगे, जब उसने पहली ड्राइंग जनवरी फर्स्ट को निकाल ली, तो जनवरी फर्स्ट को ड्राइंग निकालने के बाद कितना टाइम बचा हमारा, ठीक है, कितना टाइम बचा, एक जनवरी से लेकर जो हमारा हमारे इकतीस दिसंबर तक। तो जो काउंटिंग पीरियड है वो मैं लेके चल रही हूँ, हमारा काउंटिंग पीरियड क्या है, एक जनवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक, ठीक है। तो अब इसमें हमारा एक जनवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक हमारे कितने मंथ आते हैं, हमारे ट्वेल्व हुए ना, तो इधर हमारा कितना आएगा ट्वेल्व मंथ, ठीक है, twelve plus time left after last drawing. तो लास्ट ड्राइंग के बाद हमारा कितना, अब वो लास्ट ड्राइंग कब करेगा, लास्ट वो फर्स्ट डे ऑफ मंथ निकाल रहा है, तो लास्ट ड्राइंग उसकी होगी फर्स्ट दिसंबर को। तो फर्स्ट दिसंबर को ड्राइंग करने के बाद कितना टाइम बचा हमारा, वन मंथ, तो ट्वेल्व प्लस वन और डिवाइडेड बाय टू, तो ये हमारा कितना निकल के आया थर्टीन बाई टू, और इसको अगर मैं निकालूंगी तो ये आएगा हमारा six and one by two month. तो एक तरह से हमारा एवरेज पीरियड कितना निकल के आया, six one by two months हमारा क्या निकल के आया, एवरेज पीरियड। तो अगर हमारा क्वेश्चन में गिवन है कि, तो अभी हम मैं इसको एक छोटे से एग्जांपल से हम इसको क्लियर करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं लेके चलती हूँ कि हमारा एक पार्टनर है, वो क्या करता है, वो ड्राइंग करता है rupees one thousand per month at the first day of the month, ठीक है, first day of the month उसने क्या की, ड्राइंग की। और इसमें जो हमारी इंटरेस्ट ऑफ रेट है वो मैं लेके चल रही हूँ, माना भी हमारी वो कितनी है, ट्वेल्व परसेंट पर एनम, कि वो क्या कर रहा है, एक पार्टनर है, हर महीने एक हज़ार रुपये निकाल रहा है एज ए ड्राइंग, और कब निकाल रहा है वो, first day of the month, means जैसे फर्स्ट जैन को, फर्स्ट फेब को, फर्स्ट मार्च, फर्स्ट अप्रैल, ऐसे कर करके। और हमारे उसकी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है ड्राइंग की, वो हमारी ट्वेल्व परसेंट। तो इसको हम कैसे सोल्व करेंगे, तो अगर इस क्वेश्चन में हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकाल ले तो कैसे निकालेंगे, interest on drawing is equal to, formula हमारा क्या था, फॉर्मूला था हमारा total drawing, total amount of drawing. तो टोटल अमाउंट ऑफ ड्राइंग हमारा कितना होगा, हर महीने वो कितना निकाल रहा है, वन थाउजेंड, तो one into one thousand into twelve, तो उसकी टोटल ड्राइंग हमारी कितनी हुई, ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। तो फॉर्मूले में आएगा हमारा total amount of total drawing, ठीक है, टोटल ड्राइंग हमारी कितनी हुई अभी, ट्वेल्व थाउजेंड इंटू फिर क्या हमारा रेट बाय हंड्रेड, क्या है, रेट बाय हंड्रेड, रेट मैंने कितनी ली है, ट्वेल्व परसेंट, तो इधर आ जाएगा हमारा ट्वेल्व बाय हंड्रेड, ठीक है, इंटू एवरेज पीरियड, ठीक है, एवरेज पीरियड हमारा कितना आएगा, अगर हमारा ए, हमारी ड्राइंग की क्या कब की गई है, at the beginning of the month, ठीक है, at the beginning of the month या फर्स्ट डे ऑफ the month, तो हमारा एवरेज पीरियड कितना होता है, सिक्स वन बाय टू, ठीक है, तो इसको ये हमारा कितना आ जाएगा, थर्टीन बाय टू। तो इसको हम सोल्व करेंगे तो हमारी ड्राइंग निकल, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकल के आएगा सेवन हंड्रेड एट्टी, ठीक है। आप इसको जब सोल्व करोगे तो ये हमारा निकल के आया ये, ठीक, ठीक है। तो ये था हमारा जब ड्राइंग हम करते हैं at the beginning of the month. I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा। अब हमारा सेकंड केस का क्या आता है, सेकंड केस हमारा आता है कि when the drawing are made at the end of the year, ठीक है, जब हम ड्राइंग कब करते हैं, at the end of the year, वही हमारा फिक्स्ड अमाउंट है ड्राइंग का, हमारा अमाउंट क्या है, फिक्स है ड्राइंग का।
आ, हमारा अमाउंट क्या फिक्स है, ठीक है, अमाउंट हमारा क्या है फिक्स है, और हमारा क्या है एक रेगुलर इंटरवल है, क्योंकि ये इसी के अंदर मैं आपको बता रही हूँ ना जो फर्स्ट केस था हमारा कि when fixed amount is withdrawn by the partner after regular interval, ठीक है। तो इसमें हम एक तरह से वही हमारा फॉर्मूला तो सेम हमारा वही रहेगा कि टोटल ड्राइंग हमारी फॉर्मूला हमारा वही सेम वही क्या टोटल अमाउंट ऑफ ड्राइंग, ठीक है, जो हमारा टोटल अमाउंट होगा ड्राइंग का, और वही इंटू रेट बाय हंड्रेड और एवरेज पीरियड। अब इसमें क्या हमारा चेंज है, चेंज वही है जो हमारा एवरेज पीरियड है वो थोड़ा हमारा क्या आएगा, वो हमारा थोड़ा अलग आएगा। तो अब इसमें हम एवरेज पीरियड कैसे निकालेंगे, वही फॉर्मूला क्या बताया था अभी, एवरेज पीरियड निकालने का फॉर्मूला क्या हमारा, time left after average period हमारा कैसे निकलता है, एवरेज पीरियड निकलता है हमारा वही time left after first drawing, जो हमने फर्स्ट ड्राइंग किया उसके बाद जो टाइम बचा, और time left after last drawing, जो हमने लास्ट ड्राइंग की उसके बाद जो टाइम बचा, और डिवाइडेड बाय टू। तो इसमें अब हमारा क्या है कि हमने ड्राइंग कब की है, at the end of the year, ठीक है, मतलब कि हर जो मंथ है हमें, सॉरी ईयर की बजाय हमारे आएगा at the draw, when the drawing are made at the end of the month, ठीक है, at the end of the month, जब हम हर मंथ के एंड में हम एक तरह से क्या कर रहे हैं, ड्राइंग हम कर रहे हैं, ठीक है, एंड ऑफ the month. अब हमने तो इसका मतलब क्या हमने फर्स्ट ड्राइंग कब की होगी, फर्स्ट वही मैं अकाउंटिंग पीरियड लेके चल रही हूँ, हमारा फर्स्ट जैन से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का हमारा क्या है अकाउंटिंग पीरियड है, ठीक है। तो फर्स्ट ड्राइंग उसने कब किया है, थर्टी फर्स्ट जैन को। सेकंड ड्राइंग उसकी कब हुई है, ट्वेंटी एट फेब को, ठीक है। हमारी फिर थर्ड उसकी कब हुई है, थर्टी फर्स्ट मार्च को, और ऐसे करते करते उसकी लास्ट ड्राइंग उसने कब किया, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। तो अभी अब इस फॉर्मूले को इसमें हम पुट करते हैं, time left after first drawing, तो फर्स्ट ड्राइंग उसने किया थर्टी फर्स्ट जैन को, तो इसका मतलब क्या, कितना टाइम बचा हमारा, ठीक है, अगर उसने की है तो हमारे कितने महीने, जनवरी का तो लगा लो गया, टोटल हमारे कितने होते हैं ट्वेल्व मंथ, तो जनवरी का उसमें से निकाल लिया तो कितना टाइम बचा हमारा, इलेवन मंथ, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा, उसके बाद हमारा प्लस, ठीक, plus time left after last drawing. अब लास्ट ड्राइंग उसने कब की है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को उसने की, तो उसके बाद हमारा कितना टाइम बचा, जीरो और डिवाइडेड बाय टू, तो ये हमारा निकल के आया इलेवन बाय टू, या फिर हम इसको बोलेंगे कि हमारा five and one by two, ये हमारा क्या निकल के आया मंथ, ठीक है। तो एवरेज पीरियड जब हमारी ड्राइंग की जाती है at the end of the month, तो उसका हमारा एवरेज पीरियड निकल के कितना आया, फाइव वन बाय टू, ठीक है। तो ऐसे ही इसको हमारा जो क्वेश्चन गिवन होगा उसके अकॉर्डिंग हम total amount of total amount of drawing जो हमारा फॉर्मूला था वही total amount of total amount of drawing और वही इंटू रेट बाय हंड्रेड और एवरेज पीरियड हमारा क्या हो जाएगा five and one by two और उससे हमारे क्या निकल के आ जाएगा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा केस क्या आता है, when the drawing are made in the middle और at any time during the month. जब हमारा मिडल में की जाती है तो उस केस में हमारा एवरेज पीरियड हम क्या लेके चलते हैं, उस केस में हम जो हमारा एवरेज पीरियड होता है वो लेके चलते हम सिक्स मंथ का, ठीक है। तो अगर इसको भी अगर मैं फॉर्मूले से आपको क्लियर करूँ तो सिक्स मंथ कैसे निकल के आया, वही फॉर्मूला हमारा क्या एवरेज पीरियड का, एवरेज पीरियड का फॉर्मूला हमारा time left after first drawing. तो इन the middle का मतलब क्या है, in the middle of month का मतलब है कि जैसे कि भाई हमारी फर्स्ट ड्राइंग, वही हमारा काउंटिंग पीरियड में लेके चल रही हूँ, फर्स्ट जैन से thirty first March, sorry thirty first December, ठीक है। तो अब वो in the middle of month, जो हमारा मंथ उसकी मिडल में ड्राइंग कर रहा है, तो इसका मतलब फर्स्ट उसकी ड्राइंग कब हुई है, फिफ्टीन जैन को उसने की है, सेकंड उसकी कब हुई है, फिफ्टीन फेब को, थर्ड उसकी फिफ्टीन मार्च को, तो इस तरह से उसकी चलती जाएगी। और जो उसकी लास्ट ड्राइंग हुई है वो ये फिफ्टीन दिसंबर को। तो अब फॉर्मूले में पुट करते हैं, एवरेज पीरियड कैसे निकालते हैं, average period time left after first drawing. तो फिफ्टीन जैन को उसने जब फर्स्ट ड्राइंग की तो कितना टाइम बचा, एक देखे तो हमारे फिफ्टीन डेज तो बचे हमारे जनवरी के ही, ठीक है, और बाकी के पूरे के पूरे इलेवन मंथ हमारे फर, फरवरी से लेकर मार्च तक, सॉरी दिसंबर तक, तो इलेवन मंथ ये, तो एक तरह से हाफ मंथ ये और इलेवन मंथ फुल। तो उसके फर्स्ट ड्राइंग करने के बाद कितना टाइम बचा, इलेवन पॉइंट फाइव, ठीक, प्लस लास्ट ड्राइंग अब उसने कब किया, लास्ट ड्राइंग की उसने फिफ्टीन दिसंबर को। फिफ्टीन दिसंबर को जब उसने ड्राइंग की तो ड्राइंग करने के बाद हमारा कितना उसके पास टाइम बचा, फिफ्टीन डेज ही बचे, मीन्स हाफ मंथ, तो पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाय टू, तो इसको ऐड करूंगी तो मेरे कितना आएगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व बाय टू, तो एक तरह से हमारा क्या निकल के आया, सिक्स मंथ, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि जब भी हमारे क्वेश्चन में एक फिक्स्ड अमाउंट, जब भी हमारा क्वेश्चन में क्या है फिक्स्ड अमाउंट विड्रॉ है बाय the partner के द्वारा और आफ्टर अ रेगुलर इंटरवल है, ठीक है, तो उस केस में हमारा फॉर्मूला कौन सा लगेगा, ये वाला हमारा फॉर्मूला लगेगा, ये जो मैंने अभी बताया है, कौन सा, interest total amount of drawing into rate by hundred और into average period. Average period मैंने आपको बताया है, अगर हमारा कैसे निकालते हैं, time left after first drawing, time left after first drawing plus time left after last drawing और डिवाइडेड बाय टू। और फिर उसके अंदर मैंने आपको अलग अलग केसेस बताए हैं कि अगर ड्राइंग हमारी की गई है At the beginning of the month, तो उस केस में हमारा जो एवरेज पीरियड निकल के आएगा साढ़े छः महीने, ठीक है, ये हमने निकाल लिया है। और अगर हमारी ड्राइंग की गई है at the made at the end of the month, अगर हमारा at the end of month है तो हमारा क्या आएगा, एवरेज पीरियड क्या निकल के आएगा, साढ़े पाँच महीना, ठीक है, साढ़े पाँच महीना। और अगर हमारी जो ड्राइंग हमने की है ड्यूरिंग द मंथ, या फिर हम ऐसे बोलते हैं कि भी इन द मिडल, तो तब हमारा एवरेज पीरियड निकल के आएगा सिक्स मंथ। तो आप ये वैसे याद भी कर सकते हो कि एट द बिगनिंग है, अगर एट द बिगनिंग है तो हमारा जो टाइम पीरियड एवरेज पीरियड है वो है साढ़े छः महीना, और अगर एट द एंड है ऑफ द मंथ हमने तो वो आएगा हमारा साढ़े पाँच, और अगर इन द मिडल है तो हमारा आएगा सिक्स मंथ एवरेज पीरियड। और इस तरह से हम क्या निकाल लेंगे, हम अपनी ड्राइंग को निकाल लेंगे, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा। अभी ये तो था क्या कि जब हमारा एक तरह से क्या गिवन है, interest, rate of interest given है with word with word per annum, ठीक है, जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन हमारी सिक्स परसेंट पर एनम, ठीक है। लेकिन अगर कई बार क्वेश्चन में ये होगा कि जब जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हमारी गिवन होगी without word per annum, for example कि हमारा ओनली गिवन है सिक्स परसेंट पर एनम हमारा नहीं है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, इस केस में हमारा जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होगा वो is calculated with a flat rate irrespective of date of drawing. मतलब कि ये नहीं देखना कि हमने किस डेट को ड्राइंग किया, इसको इस, हमारी जो हमारी एक तरह से जो रेट गिवन है डायरेक्ट हम उसी पे निकाल देंगे। वो कैसे, जैसे कि भी हमारी टोटल ड्राइंग कितनी है ट्वेल्व थाउजेंड, तो उस पर हम डायरेक्ट निकाल देंगे सिक्स परसेंट की रेट से जितना भी हमारा निकल के आएगा, जैसे ये हमारा आया सेवन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। तो ये था हमारा जब हमारा विदाउट वर्ड पर, अगर हमारा पर एनम नहीं दिया तो तब हम डायरेक्ट हमारी क्या निकाल देंगे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ऐसे जो जितना भी हमारा इंटरेस्ट ऑफ अमाउंट बनेगा उस पर हम डायरेक्ट निकाल देंगे, ठीक है। तो अब उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है, अभी तो हमने किया था कि जब हम एक fixed amount of capital, sorry fixed amount of जो ड्राइंग का है हम वो क्या करते हैं, विड्रॉ करते हैं, ठीक है। लेकिन अब आता है कि कई बार हमारा क्या होता है कि हम जब हमें आ, हमारा ये ये एक तरह से जैसे हमारा सेकंड पॉइंट हो जाएगा और ये अब हमारा एक तरह से थर्ड पॉइंट मैं लेके चल रही हूँ कि जब हम when different amount, ठीक है, डिफरेंट अमाउंट are withdrawn, जब हम अलग अलग अमाउंट क्या करते हैं, विड्रॉ करते हैं और एट डिफरेंट टाइम इंटरवल, और जो हमारा टाइम इंटरवल है वो भी हमारा क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। अमाउंट क्या, अभी इधर क्या था कि हमारा अमाउंट क्या था, सेम था जो अभी हमने ऊपर किया, जैसे कि भाई हम पर मंथ क्या निकाल रहे हैं वन थाउजेंड, तो हमारा फर्स्ट मंथ में भी हमने वन थाउजेंड ड्राइंग की है, सेकंड मंथ में भी हमने वन थाउजेंड की है, ठीक है। और जो हमारा टाइम पीरियड था, एक तरह से टाइम इंटरवल था, वो भी रेगुलर था। रेगुलर कैसे, या तो हम फर्स्ट डे निकाल रहे ऑफ the month, या फिर हम लास्ट डे या फिर मिडल में। लेकिन इस केस में क्या है कि हमारा जो हमारा अमाउंट वो भी डिफरेंट है। डिफरेंट कैसे है कि जैसे भी हमने फर्स्ट जैन को तो मैंने निकाल लिए फाइव थाउजेंड, ठीक है, फिर मैं जैसे फर्स्ट फैब को निकाल रही हूँ अब मैं टेन थाउजेंड ड्राइंग, ठीक है। तो ये क्या हुआ, हमारा डिफरेंट अमाउंट हुआ। और इसमें क्या है, एट डिफरेंट टाइम इंटरवल, और जो हमारा टाइम इंटरवल है वो भी डिफरेंट है। वो कैसे, जैसे कि भाई पहले मैंने फर्स्ट जैन को निकाली, फिर फैब को, अब मैं निकाल रही हूँ थर्टी फर्स्ट मार्च को निकाल रही हूँ टू थाउजेंड की ड्राइंग, ठीक है। फिर मैं निकाल रही हूँ थर्टी जून को निकाल रही हूँ वन थाउजेंड की ड्राइंग, ठीक है। तो ये हमारा अगर केस चीज है, when different amount, amount भी हमारा क्या है, डिफरेंट है, ये अमाउंट है हमारा जो डिफरेंट लिया है मैंने भी, और हमारा जो टाइम इंटरवल है वो भी हमारे क्या डिफरेंट है, कभी फर्स्ट जैन है, फर्स्ट फेब है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च है या फिर थर्टी थर्टीएथ जून है, ठीक है। तो उस केस में हमारा, हम कैसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालते हैं, तो उस केस में हमारा क्या होता है, उस केस में हमारे दो मेथड गिवन है। जब हमारा different amount are withdrawn at the different time interval, तो उस केस में हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकालते हैं, वो हम निकालते हैं डिफरेंट, दो मेथड हमारे गिवन है इस केस में। ये दो मेथड हमारे कौन से है, तो उसमें हमारा जो फर्स्ट मेथड आता है उसको हम बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं सिंपल, ठीक है, उसको हम बोलते हैं simple interest method, simple interest method, ठीक है। इसके अंदर हमारे दो, इस मेथड में हमारा क्या किया जाता है कि जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो हम कैलकुलेट करते हैं for each amount of drawing individually. इसमें हम इंडिविजुअली हम क्या करेंगे, जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होगा उसको हम, हम क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। और एक, और जैसे इसमें हमारा कैसे निकलेगा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का क्या फॉर्मूला होगा, इसमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होगा हमारा कैसे निकालेंगे, वही हमारा अमाउंट ऑफ ड्राइंग की भी हमारा अमाउंट ऑफ ड्राइंग कितने हमने ड्राइंग किया है इंटू जो हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है इसको डिवाइडेड बाय हंड्रेड और इंटू मंथ्स और डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। इसमें इंडिविजुअली हर मंथ का हम अलग अलग लेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं लेती हूँ कि हमारा एक पार्टनर है, उसने क्या किया, जो हमारा काउंटिंग पीरियड है वो है मेरा, इसके अंदर मैं लेके चलती हूँ, हमारा काउंटिंग पीरियड है जो ईयर एंडेड है वो हमारा थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड सेवनटीन, ठीक है। और ए हमारा एक पार्टनर है, वो क्या करता है, ड्राइंग करता है। उसने ड्राइंग कैसे की है, जैसे कि उसने की फर्स्ट ड्राइंग की उसने जनवरी थर्टी फर्स्ट को, और कितने अमाउंट की की है, रुपीज सिक्स थाउजेंड की। सेकंड ड्राइंग उसने की है मार्च थर्टी फर्स्ट को, और वो कितने की की है उसने, फोर थाउजेंड की, ठीक है। तो ऐसे ही फॉर एग्जांपल ये हमारा, जैसे फिर उसने हमारी की है ड्राइंग दिसंबर को, या जो उसको हम लगा लेते हैं कि उसने जुलाई फर्स्ट को की है, ठीक है, जुलाई फर्स्ट को की है उसने सेवन थाउजेंड की, और फिर उसने दिसंबर थर्टी फर्स्ट को की है, वो उसने की है फाइव थाउजेंड की। तो इसमें क्या है, हमारा जो टाइम इंटरवल है वो भी अलग अलग है। देखो इधर जैसे थर्टी फर्स्ट जैन को की, उसके बाद फिर मार्च में की है, फिर जुलाई फर्स्ट को की है, और जो हमारा अमाउंट है वो भी हमारा क्या है, डिफरेंट है। तो इसमें ये सिंपल इंटरेस्ट मेथड के अकॉर्डिंग हम कैसे अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकाल लेंगे। देखो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हम इंडिविजुअली हम क्या करेंगे, एक तरह से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को हमें कैलकुलेट करेंगे। जैसे कि हम कैसे लेंगे इसमें कि जो हमारा जनवरी थर्टी फर्स्ट को उसने कितनी ड्राइंग की है, सिक्स थाउजेंड की, ठीक है। तो उस पर इंडिविजुअली कैसे निकालेंगे, amount of drawing six thousand into rate of interest. हम इसमें लेके चलते हैं, फॉर एग्जांपल हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, फिफ्टीन परसेंट है हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट इस पे, ठीक है, पर एनम। तो हमारा rate of interest fifteen by hundred into हमारा कितना टाइम बचा, उसने जब थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अगर निकाल ली है तो अब हमारा कितने महीने हो जाएंगे हमारे इलेवन मंथ के लिए, क्योंकि जनवरी का तो हमारा गया, तो इलेवन बाय ट्वेल्व, तो इसको हम क्या करेंगे, सोल्व करेंगे, ठीक है। तो ये एक तरह से नियर अबाउट हमारा एट टू फाइव ऐसे आएगा। तो ये हमारी क्या आ जाएगी, ड्राइंग। ऐसे ही हम निकाल लेंगे फिर मार्च की। अब उसने सेकंड ड्राइंग की है मार्च को कितने की की है, फोर थाउजेंड की, इंटू वही रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे कितना, fifteen percent, fifteen by hundred. अब हमारा मंथ कितना, मार्च में करने के बाद कितना टाइम बचा हमारा, नाइन मंथ, ठीक है, नाइन बाय ट्वेल्व। तो इसको भी हम ऐसे ही सोल्व कर लेंगे, तो ये हमारा आएगा फोर फिफ्टी, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा फर्स्ट जुलाई को, अब फर्स्ट जुलाई को किया उसने ड्राइंग, तो फर्स्ट जुलाई को उसने कितनी की है, सेवन थाउजेंड, सेवन थाउजेंड सेवन थाउज़ेंड फ़र्स्ट जुलाई को की है इंटू वही रेट ऑफ़ इंटरेस्ट कितनी है हमारी? Fifteen percent fifteen by hundred और फ़र्स्ट जुलाई के बाद हमारा कितना टाइम बचा? सिक्स तो सिक्स बाय ट्वेल्व तो इसको भी हम ऐसे ही सोल्व करेंगे। इसको हम कट कर लेंगे ऐसे, ये टू पे जाएगा टू थ्री जैसे सिक्स और फाइव और जब हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा जाएगा फाइव टू फाइव ठीक है? फिर ऐसे उसने लास्ट ड्राइंग कब की है? दिसंबर थर्टी फ़र्स्ट को। तो इसको भी अगर मैं निकालूँगी तो वही हमारी कितनी ड्राइंग की उसने? Five thousand rate of interest कितनी हमारी? फिफ्टीन परसेंट और टाइम कितना अब हमारा? टाइम थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर को उसने किया तो ज़ीरो ज़ीरो बाई ट्वेल्व तो एक तरह से क्या आ जाएगा? ज़ीरो। तो अगर मैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालूँगी हमारा ए का सॉरी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमारा ए का कितना है? Interest on drawing for A तो अब मैं क्या करूँगी? ये मैंने इंडिविजुअली निकाला ना अलग अलग निकाला कि भाई जनवरी में जो उसने ड्राइंग की थी, मार्च में की थी, जुलाई में की थी और थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर को जो उसने, उसका अलग अलग मैंने निकाला कि मेरा जैन का हमारा इतना आया, फिर हमारा ये मार्च का ये निकल के आया और जो हमारा जुलाई है, जुलाई का हमारा ये आया और दिसंबर का ये। अब इन सबको क्या करूँगी मैं? ऐड कर दूँगी। तो ऐड करने के बाद जो मेरा आंसर आ जाएगा वो टोटल हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हो जाएगा किसके लिए? ए पार्टनर के लिए। ठीक है? तो इसको हम ऐड कर लेंगे। तो ये आ जाएगा हमारा टोटल। जैसे ये हमारा फाइव ज़ीरो वन कैरी गया और फिर ये five two seven eight two ten और फिर one nine four thirteen thirteen और फाइव एटीन। एक तरह से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग टोटल हमारा कितना हो जाएगा? एट हंड्रेड, एटीन हंड्रेड। ठीक है? तो ऐसे हमारा निकलेगा। ये हमारा कौन सा मेथड है? ये है हमारा simple method, simple interest method. उसके अकॉर्डिंग हम इंडिविजुअली हम क्या करेंगे, जो इंडिविजुअली मंथ है उनकी हम क्या निकालेंगे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को हम क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। तो सेकंड में अब हमारा सेकंड आता है प्रोडक्ट मेथड। ठीक है, सेकंड क्या आता है हमारा प्रोडक्ट मेथड। तो प्रोडक्ट मेथड के अंदर हम क्या करते हैं, ये हमारा कब है, वही मैंने भी बताया था, जब हमारा जो डिफरेंट अमाउंट्स हम विड्रॉ करते हैं at the different time interval पे, तो तब हमारे दो मेथड होते हैं। एक हमारा सिंपल इंटरेस्ट मेथड है और एक हमारा प्रोडक्ट मेथड होता है। वैसे तो ये हमें जो मैंने अभी आपको फर्स्ट वे कराया है कि भाई at the beginning of the month या at the end of the month, वहाँ पे भी लग सकते हैं, लेकिन वहाँ पे हमारा लेंथ ही बहुत हो जाएँगे। तो इसलिए हम इन मेथड को जनरली कब यूज करते हैं, सिंपल इंटरेस्ट मेथड को या फिर प्रोडक्ट मेथड को हम यूज करते हैं जब हमारा डिफरेंट अमाउंट हमारा ड्राइंग का गिवन है और डिफरेंट टाइम इंटरवल है, तो तब हम, तब उस टाइम हम ये दो मेथड यूज करते हैं। इस मेथड के अंदर हम क्या करते हैं, जो प्रोडक्ट मेथड होता है इसके अंदर जो अमाउंट ऑफ ड्राइंग होता है उसको मल्टीप्लाई करते हैं by the period for which it remain withdrawn, मतलब कि जिस जितने टाइम पीरियड के लिए ये रहेगी या निकाली गई है उससे हम क्या करते हैं, इसको मल्टीप्लाई करते हैं। और इस तरह से जो फिर जो बाद में हम क्या करते हैं, जो इंटरेस्ट फॉर वन मंथ के लिए हम कैलकुलेट करते हैं on the sum of these product, जो हमने प्रोडक्ट किया। इसको ना थोड़ा ये एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लियर होगा, मैं अभी आपको विद एग्जाम्पल करके बताती हूँ। प्रोडक्ट मेथड के अंदर हम क्या करते हैं, तो देखो इसके अंदर हमारा कैसे होगा ये कि जैसे ये जो मैंने अभी पिछला एग्जाम्पल आप, आपको करवाया ना, इसी को लेके चलते हैं हम। इसमें क्या था कि वही इस एग्जाम्पल में क्या था जो पीछे अभी किया है कि जनवरी थर्टी फर्स्ट को उसने निकाला है, मार्च को निकाला है, जुलाई। अब कहते भी इस क्वेश्चन को आप इसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालिए, कौन से मेथड से, प्रोडक्ट मेथड से, तो वो हम कैसे निकालेंगे। तो फर्स्ट हमारी जो ड्राइंग हुई है वो थर्टी फर्स्ट मार्च को हुई, वही सेम इसमें हमारा टाइम थर्टी फर्स्ट मार्च को उसने की है, जैन थर्टी फर्स्ट मार्च को कितनी ड्राइंग की है, सिक्स थाउजेंड। तो कितने टाइम पीरियड के लिए बची है हमारे, इलेवन के लिए, ठीक है, इलेवन मंथ बचा ना। थर्टी फर्स्ट जनवरी को अगर वो करेगा हमारी ड्राइंग तो फिर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक उसके पास कितना टाइम, इलेवन मंथ। तो उसमें हम क्या करते हैं, अभी अभी मैंने इसमें क्या बताया था कि इसमें हम क्या करते हैं, जो अमाउंट ऑफ ड्राइंग होता है उसको मल्टीप्लाई करते हैं for the period for which it remained withdrawn during the period, इसको मल्टीप्लाई करेंगे इस पीरियड से, तो हमारा ये क्या निकल के आएगा फिर प्रोडक्ट, क्या निकल के आएगा प्रोडक्ट। सिक्स थाउजेंड को मैं मल्टीप्लाई करूंगी इलेवन से तो मेरा क्या निकल के आएगा प्रोडक्ट, जिससे मेरा कितना जाएगा सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। सेकंड उसने कब की है ड्राइंग, मार्च थर्टी फर्स्ट को, कितनी की है फोर थाउजेंड। अब हमारा कितना टाइम पीरियड हमारा रिमेन रहेगा, जब मार्च को करेगा तो मार्च से लेकर दिसंबर तक वही हमारे कितने नाइन मंथ, तो नाइन से हम इसको क्या करेंगे मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा हमारा, ठीक है। फिर उसने की है जुलाई फर्स्ट को, तो जुलाई फर्स्ट को उसने की है सेवन थाउजेंड, तो इसका हमारा टाइम पीरियड कितना बचा वही सिक्स मंथ, तो इसको हम किससे करेंगे सिक्स से मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा हमारा फोर्टी टू थाउजेंड। फिर उसने लास्ट ड्राइंग कब की है दिसंबर थर्टी फर्स्ट को, तब उसने कितनी की है फाइव थाउजेंड, तो अब हमारा टाइम कितना बचा जीरो, तो इधर क्या आ जाएगा जीरो। एक तरह से जो हमने प्रोडक्ट किया प्रोडक्ट किया है इसको मल्टीप्लाई करके अब इसको हम क्या करेंगे ऐड करेंगे, ठीक है। Six six twelve two fourteen one carry हमारी, तो सेवन थ्री, तो एक तरह से ये आ जाएगा हमारा प्रोडक्ट, तो टोटल प्रोडक्ट। तो इसका हमारा एक तरह से फॉर्मूला क्या बनता है, जो हमारा प्रोडक्ट मेथड होता है इसका फॉर्मूला क्या बनता है, इसका फॉर्मूला हमारा बनता है, इसमें हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैसे निकालते हैं, इसका फॉर्मूला होता है टोटल ऑफ प्रोडक्ट, जो हमारा टोटल प्रोडक्ट निकल के आया है into rate of interest, जो भी हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, ठीक है, और मल्टीप्लाई करते हैं अब इसको वन बाय ट्वेल्व से। अब जैसे टोटल ऑफ प्रोडक्ट हमारा कितना निकल के आया, अभी ये मैंने क्वेश्चन किया वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड, ठीक है, इनटू रेट ऑफ इंटरेस्ट। जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट आप ले सकते हो, अभी जैसे मैं ले लेती हूँ यहाँ पे फाइव परसेंट ले लेती हूँ, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट एज्यूम कर लेते हैं हम इस क्वेश्चन में कितनी है, फाइव परसेंट हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये हमारी, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव, फाइव बाय हंड्रेड और इंटू वन बाय ट्वेल्व। तो अब मैं इसको कट करूँगी ये, तो इसको फिर आगे कट कर लेंगे, हमें ट्वेल्व से हो जाएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व टू जा और ये आ जाएगा हमारा, ठीक है। और इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे हम तो फाइव सिक्स हंड्रेड। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमारे कितने निकल के आया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सिक्स हंड्रेड। ये हमारा कौन सा मेथड है, प्रोडक्ट मेथड। तो इस तरह से हमारे ये मेथड थे, ये हमारे सिंपल और प्रोडक्ट मेथड बेसिकली हमारा कब यूज होता है, जब हमारा अमाउंट भी डिफरेंट है और हमारा क्या है, जो हमारा टाइम इंटरवल है वो भी हमारा क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। तब बेसिकली हम यूज करते हैं, या तो सिंपल मेथड यूज करेंगे कि भी इंडिविजुअली हम निकाल लेंगे, या फिर ऐसे करके हम प्रोडक्ट मेथड यूज करेंगे। और जो हमारा, अगर हमारा अमाउंट फिक्स है और हमारा जो टाइम इंटरवल है वो भी रेगुलर है, तो वो मैंने आपको अलग-अलग केसेस बता दिए हैं।